नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। हम महिलाओं का सम्मान करते हैं, महिलाओं की बात करते हैं, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं, कन्याओं को मातृ शक्ति के रूप में देखते हैं, मां के रूप में देखते हैं, देवी के रूप में देखते हैं। पर कुछ आंकड़े ऐसे हैं जिनसे हमारी तमाम बातों को धक्का लगता है। ये तमाम तमाम हमारी तमाम बातें एक अलग दिशा में चली जाती हैं। हमारी तमाम संस्कृति जो महिलाओं को लेके, कन्याओं को लेके बनी है, जिसमें कन्या को पूजा जाता है, पूजन किया जाता है और महिला में दुर्गा का रूप देखा जाता है और एक सम्मान के साथ उनको बुलाया जाता है, वो कहीं ना कहीं जब हम एनसीआरबी के आंकड़े देखते हैं उससे हम, हम तमाम हमारी भावनाओं को धक्का लगता है। भावनाओं को धक्का लगने की बात यहाँ पर इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहाँ पर जो आंकड़े हैं एनसीआरबी के वो चौंकाने वाले हैं। इस आंकड़े के मुताबिक 2019 से 21 के बीच लगभग हमारे देश में तेरह लाख तेरह हजार महिलाएं और लड़कियां लापता हो गईं। कहां गई किसी को पता नहीं, किसके साथ गई किसी को पता नहीं, क्या हुआ पता नहीं। फिलहाल एनसीआरबी के जो आंकड़े हैं वो चौंकाने वाले हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि सबसे ज्यादा महिलाएं और लड़कियां लापता हुई हैं तो वो हुई हैं मध्य प्रदेश में। दूसरे नंबर पर बंगाल आता है, तीसरे नंबर पर महाराष्ट्र आता है। ये मुद्दा मैंने इसलिए उठाया है क्योंकि यहां पर क्योंकि यहां पर उठाना जरूरी हो गया था। इस मुद्दे के महत्व इसलिए समझिए आप कि हमारे देश में तेरह लाख तेरह हजार महिलाएं और लड़कियां गायब हो जाती हैं और हम हाथ पे हाथ धरे बैठे हुए हैं। कारण क्या है? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को नारा देने वाले लोग कहाँ हैं? महिलाओं को देवी के रूप में देखने वाले लोग कहाँ हैं? महिलाओं सुरक्षा की बात करने वाले लोग कहाँ हैं? महिलाओं को लेकर अपनी पीठ थपथपाने वाले लोग कहाँ हैं? और महिलाओं को मातृशक्ति के रूप में, आधी आबादी के रूप में देश के विकास में कांधे से कांधा मिलाकर चलने वाली वो शक्ति कहने वाले लोग कहाँ हैं? इस प्रश्न सभी पर उठता है। ये प्रश्न इसलिए उठ रहा है क्योंकि हमारे देश में तेरह लाख तेरह हजार महिलाएं गायब हो चुकी हैं जिनका कोई रिकॉर्ड नहीं है, पर रिकॉर्ड एनसीआरबी के पास है और एनसीआरबी का रिकॉर्ड को हमेशा माना जाता है क्योंकि NCRB national crime record bureau वो बताता है कि चीजें क्या है। और जो आंकड़े यहां पर मध्य प्रदेश, बंगाल, महाराष्ट्र से आए हैं वो चौंकाने वाले हैं।
यहां पर इस कार्यक्रम के माध्यम से केवल यहां पर एक बात यह नहीं हो रही कि महिलाएं लापता हैं, बल्कि यह भी बताया जा रहा है कि 18 साल से कम की लड़कियां भी यहां पर लापता हैं। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो वहां पर लगभग डेढ़ लाख से ज्यादा महिलाएं लापता हैं, तो लगभग लगभग छत्तीस हजार से ज्यादा लड़कियां लापता है जो कि जिनकी उम्र 18 साल से कम है, यानी नाबालिग है। परिस्थिति यहां पर जस की तस। इनकी सुनवाई कौन करेगा? और ये आंकड़े एनसीआरबी के हैं जिनके मुकदमे दर्ज हुए थे, जिनके गुमशुदगी के मुकदमे दर्ज किए होते और उसी आधार पर एनसीआरबी ने रिपोर्ट बनाई है। और ये रिपोर्ट अभी पिछले सप्ताह संसद में गृह मंत्रालय ने पेश की है। ये रिपोर्ट मेरी नहीं है, ये रिपोर्ट गृह मंत्रालय की है और ये रिपोर्ट एनसीआरबी की है। ये वो रिपोर्ट है जिसमें आंकड़े भी हैं, ये वो रिपोर्ट है इसमें एफआईआर भी है, ये वो रिपोर्ट है जहां पर गुमशुदगी दर्ज है, ये वो रिपोर्ट है जो स्पष्ट करती है कि हम सोए हुए हैं, क्योंकि ये जो आंकड़े हैं ये वो आंकड़े हैं जो दर्ज हैं। इसके अलावा ना जाने कितने आंकड़े ऐसे हैं जो हमारे देश की जो मनोस्थिति है उसको और खराब करने वाले, भयावह करने वाले हैं। क्योंकि यहां पर तेरह लाख तेरह हजार महिला लापता हो गई है, तो जिम्मेदार कौन है यहां पर? क्यों सुनवाई नहीं होती, क्यों ढूंढा नहीं जाता है? और हम लगातार देखते हैं, चाहे राजधानी लखनऊ की बात करें, चाहे हम देश की किसी भी एक बड़े क्षेत्र की बात करें, हम देखते हैं कि बॉडी बहकर आती है, महिलाओं के शव बह के आते हैं, उनके साथ दुर्व्यवहार होता है, दुष्कर्म भी होता है, उनको मारा भी जाता है, जला भी दिया जाता है, और तमाम ऐसे शव बहकर आते हैं। और जो यहां पर लोग देखते हैं, उसके बाद शुरू होता है परीक्षण का सिलसिला, पोस्टमार्टम होता है, और जब वो लाश पहचान में नहीं आती है, वो सब पहचान में नहीं आता है, तो उसकी अंत्येष्टि कर दी जाती है लावारिस की तरह, जो स्पष्ट करता है कि अपराध के लेकर हम तमाम अपने आप को बोलते रहे कि हमने बेहतर किया है, पर यहां पर अपराध के जो आंकड़े हैं वो चौंकाने वाले हैं। एनसीआरबी की रिपोर्ट जो बता रही है वो यहाँ पर चौंकाने वाली है। और यहाँ पर केवल केवल मध्य प्रदेश पर बात नहीं है, बात यहाँ पर बंगाल पर भी है, महाराष्ट्र पर भी है। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो लगभग दो लाख के लगभग वहां पर लोग, महिलाएं, लड़कियां मिला के लापता है। बंगाल की बात करें तो वहां स्थिति और खराब है। वहां पर भी अगर आंकड़ा देखें तो लगभग लगभग एक लाख महिलाएं और लगभग लगभग चालीस हजार वहां पर लड़कियां लापता है। वो लड़कियां जिनकी उम्र अठारह साल से कम है। इसके अलावा हम बात करें तो दिल्ली की स्थिति भी बहुत खराब है। दिल्ली तो क्राइम कंट्रोल हो ही नहीं पा रहा है, क्योंकि वहां पर केजरी सरकार लगातार गृह मंत्रालय पर आरोप लगाती है तो गृह मंत्रालय केजरी सरकार पर आरोप लगाता है। फिलहाल वहां पर जो स्थिति है वो भी चौंकाने वाली है। हम नहीं भूल सकते हैं कि वहां पर अभी हाल में श्रद्धा वाकर हत्याकांड भी हुआ है। हम नहीं भूल सकते वहां पर अभी हाल में ही साक्षी हत्याकांड हुआ है। और हम ये भी नहीं भूल सकते हैं कि वहां पर 2012 में निर्भया कांड भी हुआ था।
ऐसी घटना जिससे हमारे देश के सिस्टम को एक ऐसी प्रताड़ना दी थी कि सब उस सिस्टम के अधीन न आते हुए एक ज्वलंत रूप से सबके सामने आ गए थे। मोमबत्ती मार्च भी हुए थे, बातें भी हुई थी और निर्भया के कसूरवारों को यहाँ पे फांसी की सजा देने की बात भी हुई। आखिरी बार आठ साल के लंबे संघर्ष के बाद 2020 में उन लोगों को फांसी दे दी गई। ऐतिहासिक फैसला था जिसमें एक जो मुजरिम था उसने आत्महत्या कर ली थी, इसको एक को जरूर छोड़ा गया है, बाकी को यहाँ पर फांसी दे दी गई। लंबा दौर चला, आठ साल का लंबा संघर्ष हुआ, पर जो चीजें हमारे देश ने देखी वो भयावह करने वाली थी। निर्भया का बयान, निर्भया की तस्वीरें और निर्भया को लेकर लोगों का आक्रोश बताता था कि हम जब भी मातृशक्ति से कुछ भी गलत होता है तो हम आक्रोशित हो जाते हैं। अभी manipur में जिस तरह से महिलाओं को निर्वस्त्र घुमाने का मामला आया था, हमारे देश में फिर वही ज्वाला धड़क रही थी, फिर वही हमारे अंदर आक्रोश था। वो वायरल वीडियो पर सब अपनी अपनी प्रतिक्रिया दे रहे थे, सब कह रहे थे कि हमारे देश में संस्कृति ऐसी नहीं है, हमारे देश में ऐसा नहीं होना चाहिए। पर जब हम इन आंकड़ों की बात करेंगे तो इस पर आक्रोश कहाँ जाएगा, क्योंकि ये भी वही महिलाएं हैं, हो सकता है इनके साथ क्या गलत हुआ हो। कोई यहाँ पर तैयार नहीं है इस पर चर्चा करने के लिए, क्योंकि यहाँ पर चर्चा धार्मिक मुद्दों पर हो जाती है, यहाँ चर्चा अन्य व्यवहारों पर हो जाती है, यहाँ चर्चा अपने लिए हो जाती है, पर यहाँ पर चर्चा महिलाओं के मुद्दों पर कोई करना नहीं चाहता। पिछले सप्ताह का रिकॉर्ड है, वो सप्ताह का रिकॉर्ड के बावजूद अगर चर्चा नहीं हो रही है तो चर्चा करेगा कौन? जब संसद में कोई गृह मंत्रालय रिपोर्ट दिखाता है तो विपक्ष की जिम्मेदारी है कि उस मामले को उठाए, पर अगर विपक्ष उस मामले को नहीं उठाएगा, सत्ता पक्ष उस मामले को तरजीह नहीं देगा, और अगर जनता भी उस मामले को नहीं देखेगी तो Prime Tv उस मामले को जरूर उठाएगी। और हमेशा हम अपने इस प्रोग्राम के माध्यम से तमाम ऐसे मुद्दे उठाते हैं जिनकी तरफ लोगों का ध्यान नहीं है। ये जो आंकड़े हैं, मेरे बनाए हुए आंकड़े नहीं, मैं फिर बता रहा हूं, ये आंकड़े एनसीआरबी के हैं और ये एनसीआरबी की रिपोर्ट गृह मंत्रालय ने पिछले सप्ताह दिखाई है, सौंपी है, जो स्पष्ट करती है कि अब हमको यहां पर जागना होगा। जो आंकड़े हैं उन आंकड़ों के मुताबिक तेरह लाख तेरह हजार से ज्यादा महिलाएं, लड़कियां लापता हो गई। कहां गई किसी को नहीं पता, किसके साथ गई किसी को नहीं पता, उनके साथ क्या हुआ किसी को नहीं पता, वो किसकी कैद में है किसी को नहीं पता, वो जिंदा है या मर गई किसी को नहीं पता, वो कहाँ है किसी को नहीं पता, उनके साथ ऐसे कौन से शोषण हुए कि वो गायब हो गई किसी को नहीं पता, अगर लौट के आई है तो उसका आंकड़ा क्यों नहीं है किसी को नहीं पता।
क्योंकि यहां पर जो चीजें हैं वो देखने वाली हैं। अगर इन चीजों पे हम रुचि नहीं लेंगे तो कहीं ना कहीं हम अपने देश की व्यवस्थाओं के साथ खिलवाड़ करेंगे। यहां पर केवल बात व्यवस्थाओं की नहीं है, यहां पर बात उन व्यवस्थाओं की है जिनको लेकर हम अपने आप को बहुत आगे बताते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि सबसे जो एक सोचने वाली बात है कि मध्य प्रदेश, बंगाल, महाराष्ट्र, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, ये शीर्ष पांच राज्य हैं जहां से लड़कियां सबसे ज्यादा और महिलाएं गायब हुई हैं। मध्य प्रदेश की बात मैंने आपको बताई एक लाख लगभग सत्तर हजार, बंगाल की बात बताई एक, एक लाख छप्पन हजार नौ सौ पाँच, महाराष्ट्र की बात बताई, ये महिलाओं की बात कर रहा हूँ, एक लाख अठहत्तर हजार चार सौ, उड़ीसा में सत्तर हजार दो सौ बाईस और छत्तीसगढ़ में उनचास हजार एक सौ सोलह महिला लापता हुई हैं। और अगर क्रमबद्ध हम बात करें लड़कियों की जो गायब हुई हैं तो मध्य प्रदेश में लगभग लगभग अड़तीस हजार दो सौ चौंतीस लड़कियां गायब हुई हैं, बंगाल में छत्तीस हजार छह सौ छह लड़कियां गायब हुई हैं, महाराष्ट्र में तेरह हजार तैंतीस लड़कियां गायब हुई हैं, उड़ीसा में सोलह हजार छह सौ उनचास लड़कियां गायब हुई हैं, छत्तीसगढ़ में यहाँ पर दस हजार आठ सौ सत्रह लड़कियां गायब हुई हैं। ये आंकड़े हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जम्मू कश्मीर में भी इस दौरान लगभग लगभग आठ हजार छह सौ सत्रह और एक हजार एक सौ अड़तालीस लड़कियां लापता हो गई। ये आंकड़े हैं, वो आंकड़े हैं जिनको लेकर हम अपनी पीठ थपथपाते हैं। हमने यौन अपराधों की प्रभावी रोकथाम के लिए जिस तरह से आपराधिक कानून संशोधन लाए थे दो हज़ार अठारह, उसमें बारह वर्ष से कम लड़कियों के साथ दुष्कर्म के लिए मृत्युदंड समेत कठोर दंडात्मक प्रावधान किया गया है, पर उसके बावजूद अगर लड़कियां गायब हो रही हैं तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा। और अगर हम केंद्र शासित प्रदेशों की बात करें तो दिल्ली में सबसे ज्यादा लड़कियां गायब हुई। अगर हम बात करें दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस के बीच में तीन सालों का, तो दिल्ली में लगभग लगभग इकसठ हजार चौवन महिलाएं और बाईस हजार नौ सौ उन्नीस लड़कियां गायब हुई। जिम्मेदारी किसकी है? जिम्मेदारी आपकी है। जिम्मेदारी किसकी है? जिम्मेदारी संस्था की है। जिम्मेदारी जिम्मेदारी सरकार की है और जिम्मेदारी हम जैसे खबरनवीस की भी है कि इस मुद्दे को उठाएं और संज्ञान ने आम जनता को, जो manipur के नाम पे आक्रोश दिखाती है, जो निर्भया के नाम पे आक्रोश दिखाती है, जो साक्षी हत्याकांड के नाम पर आक्रोश दिखाती है, जो श्रद्धा वाकर हत्याकांड के नाम पे आक्रोश दिखाती है, तो यहाँ पर अगर इतनी महिलाएं गायब हुई हैं तो उनके नाम पे आक्रोश कौन दिखाएगा? यही आज का हमारा मुद्दा है, इसी पे हम चर्चा भी कर रहे हैं और बता रहा हूं कि आज इस बात अपने देश की में इसी मुद्दे को मैं उठा रहा हूं कि कारण क्या है कि इस मुद्दे की तरफ अब ध्यान खींचना है। हम महिलाओं का सम्मान करते हैं, हमारा देश की संस्कृति हमको बताती है कि महिलाओं को हम हमेशा पूजते आए हैं, कन्या पूजन भी करते हैं और वो वही महिला है जो पत्नी के रूप में, बहन के रूप में, माँ के रूप में, बुआ के रूप में, अन्य रिश्तेदारों के रूप में हमेशा हमारा सहयोग करती आई हैं और आधी आबादी के रूप में हमारे देश के विकास में, हमारे देश की क्षमताओं में वृद्धि करती आई हैं और कंधे से कंधा मिला के चल रही हैं। आज महिलाएं फाइटर प्लेन भी उड़ा रही है, आज महिलाएं ट्रेन भी चला रही हैं, आज महिलाएं डॉक्टर भी हैं। तो आज महिलाएं जिस तरह से नासा अभियान जो हमने भी देखा था, इसरो का एक बड़ा अभियान था जिसे मंगलयान थ्री बोला गया है, उसके बाद चंद्रयान में हमने देखा, अभी चंद्रयान थ्री भी लॉन्च किया गया है, उसमें भी एक महिला की ही भूमिका थी जिसने उस चंद्रयान थ्री के अभियान को लीड किया था। कभी मंगलयान को भी लीड किया गया था और यहाँ पर चंद्रयान थ्री को भी लीड किया गया, वो भी एक महिला थी। तो यह महिलाओं की हम बात करते हैं, सम्मान की बात करते हैं या व्यवस्थाओं की बात करते हैं, तमाम बड़े-बड़े जो अंतरिक्ष संगठन है उनको पीछे करने की बात करते हैं, नासा को पीछे छोड़ते हुए जिस तरह से इसरो ने मंगलयान अभियान में और चंद्रयान अभियान में बाजी मारी, स्पष्ट करता है कि हमारे देश की महिलाएं किसी क्रम में पीछे नहीं है, बल्कि स्पष्ट करती हैं कि अगर हमको मौका मिलेगा तो हम भी यहाँ पर साइंटिस्ट बनकर देश का नाम ऊंचा ही करेंगे और लगातार ऊंचा करती आ रही हैं। पर हम उन विचारों को क्यों नहीं समझते हैं, उन आंकड़ों को क्यों नहीं समझते हैं जिन आंकड़ों की स्थिति भयावह करने वाली है, जो हमारे देश के तमाम नारों को यहाँ पीछे छोड़ती नजर आती है। यहाँ पर हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की बात करते हैं, पर बेटी बचा कहाँ पा रहा है, ये बड़ा प्रश्न है। इसी प्रश्न को अब यहाँ पर हम रखते नजर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर हम बेटी बचाओ की बात कर रहे हैं तो बेटी बच क्यों नहीं पा रही है। और ये आंकड़े एनसीआरबी के तमाम ऐसे आंकड़े हैं तो दर्ज भी नहीं होंगे, और दर्ज हुए आंकड़े हम देखेंगे और शायद ईमानदारी से तमाम आंकड़े दर्ज हो जाए तो सत्ता की स्थिति और भयावह हो। ये वो आंकड़े हैं जो एनसीआरबी के रिपोर्ट में दर्ज है, गुमशुदगी के नाम पर या अन्य किसी रिपोर्ट के नाम पर। ये पंजीकृत मामले हैं जिनको एनसीआरबी ने स्पष्ट कर दिया है अपनी रिपोर्ट के आधार पर। तो तमाम ऐसे मामले हैं जिनकी रिपोर्ट दर्ज ही नहीं होती है, तमाम ऐसे मामले हैं जिन पर किसी का ध्यान ही नहीं जाता है, और तमाम ऐसे मामले हैं जिनकी तरफ हमारी नजर नहीं है। इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं केवल यहां पर ध्यान आकर्षित करना नहीं चाहता हूं, बल्कि बताना चाहता हूं कि अब बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दे रहे हैं, पर अगर इस तरह की जो आंकड़े आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं इस नारे को हमारे पीछे ढकेलते नजर आ रहे हैं। हम महिलाओं की बात करते हैं, महिलाओं को आगे बढ़ाने की बात करते हैं, तो यहाँ पर महिलाओं की संरक्षण की बात भी हमको करनी होगी, महिला सुरक्षा की बात भी हमको करनी होगी। और जो आंकड़े मध्य प्रदेश, बंगाल में, महाराष्ट्र में, उड़ीसा में, छत्तीसगढ़ में है, उन आंकड़ों से हट के जाना पड़ेगा। और दिल्ली की स्थिति, जो हमारे देश की राजधानी है, जो हमारे जो हमारे देश की राजधानी है, उसमें जो बासठ हजार उन्नीस के मामले आपके महिलाओं के हैं, बाईस हजार बाईस हजार बाईस हजार से ज़्यादा मामले लड़कियों के हैं, लड़कियों के हैं, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर चौंकाने वाले हैं। क्योंकि अब हमको समझना पड़ेगा कि अगर बेहतरी की तरफ नहीं जाएंगे, बात नहीं करेंगे तो सुधारेगा कौन? अगर हम यहाँ पर बात नहीं करेंगे तो इस व्यवस्थाओं को संभालेगा कौन? और यहाँ पर सिस्टम, सरकार और जनता सबके नाम पर एक संदेश है और ज़िम्मेदारी है कि इन आंकड़ों की सच्चाई को समझें। ये आंकड़े भयावह करने वाले हैं क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि जब तक हमको दर्द नहीं होता या जब तक जब तक हमको एहसास नहीं होता, हम उस व्यवस्था को नहीं समझते हैं। जब तक किसी परिवार का के साथ इस तरह की घटना नहीं होती है, हम उसके दर्द को नहीं समझते हैं। अगर हम निर्भया कांड में दर्द को समझे थे, आक्रोशित हुए थे, अगर हम श्रद्धा वाकर कांड में आक्रोशित हुए थे, अगर हम साक्षी हत्याकांड में आक्रोशित हुए थे, अगर हम manipur में महिलाओं के साथ हुए दुर्व्यवहार को निर्वस्त्र घुमाने पर आक्रोशित हुए थे, हमारा रोम रोम वहां पर अपने गुस्से को जाहिर कर रहा था, तो यहां पर भी आपको अपने गुस्से को जाहिर करना होगा। यहां पर भी आपको वही आक्रोश दिखाना पड़ेगा। ये आंकड़े स्पष्ट करते हैं कि अभी भी हमको महिला सुरक्षा में तमाम काम करने बाकी हैं। ये आंकड़े स्पष्ट करते हैं कि अभी अभी भी हमें अपने देश की पुलिस व्यवस्थाओं को सुधारना बाकी है। ये आंकड़े स्पष्ट करते हैं कि केवल गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर हाथ पे हाथ रखना हमारे लिए नुकसानदेह है। ये आंकड़े बताते हैं कि रिपोर्ट दर्ज तो होती है पर महिलाओं की खोजबीन नहीं होती है। ये आंकड़े बताते हैं अगर जिस परिवार की महिला गई है, अगर उसके पास पैसा नहीं है तो कुछ भी सिस्टम या व्यवस्था उसको ढूंढने का प्रयास नहीं करती है। हाँ, अगर पैसा होगा तो शायद उस पैसे से व्यवस्थित होकर वो ढूंढ कर भी लाए। और जब ऐसी व्यवस्था रहती है जहां पर लोग गरीब हैं, वहां पर इस तरह के आंकड़े बढ़ते रहते हैं। यहाँ पर समझना पड़ेगा सरकार को, यहाँ समझना पड़ेगा पुलिस व्यवस्था को, या समझना पड़ेगा सिस्टम को, जनता को, और यहाँ पर जिम्मेदारी हम जैसे खबर नवीसों को भी निभानी पड़ेगी, जो Prime Tv हमेशा निभाती आई है और हमेशा इस कार्यक्रम के माध्यम से तमाम ऐसे मुद्दे उठाए हैं जिनका सीधा सरोकार आम जनता से है। इसलिए भी इस कार्यक्रम का नाम हमने बात अपने देश की रखा है। और जब जब बड़ा मुद्दा यहाँ पर होगा, जिस मुद्दे की तरफ शायद विपक्ष का ध्यान नहीं होगा, जनता का ध्यान नहीं होगा, उस मुद्दे की तरफ ध्यान आपका Prime Tv दिखाएगी और बात अपने देश के माध्यम से तमाम ऐसे विषयों को उठाएगी जिसका सीधा सरोकार आम जनता से है। और इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं सरकार को, मैं सिस्टम को, मैं एनसीआरबी को और पुलिस व्यवस्था को और जनता को केवल एक ही संदेश, एक ही निवेदन देना चाहूंगा और एक ही निवेदन करना चाहूंगा कि यहाँ पर आक्रोश दिखाइए। आक्रोश दिखाना जरूरी है क्योंकि जो आंकड़े भयावह करने वाले हैं, जो गायब हुई है, वो भी किसी की माँ, बहन, बुआ, बेटी, पत्नी होगी। और अगर दर्द उनके यहाँ पर है तो दर्द हमारे साथ भी है, क्योंकि हम भारतीय हैं और भारतीय व्यवस्था में हर भारतीय का दर्द हमारा दर्द है। और हम इस दर्द को समझेंगे तो शायद आक्रोश भी जताएंगे और बताएंगे सरकार को कि अब करिए, कुछ करिए, केवल नारे से काम नहीं चलेगा। अगर वास्तव में बेटी बचाओ का नारा लगाया है तो बेटी बचाइए, केवल बातें मत करिए, यहाँ पर चर्चा करिए, संघर्ष करिए और कम से कम महिला सुरक्षा पर एक ऐसी नींव रखाइए, एक ऐसा इंतजाम करिए कि आने वाले समय में जब हमारे आंकड़े पेश किए जाएं तो हम शर्मिंदा ना हो और सुरक्षा को लेकर हमारे मन में भय न उत्पन्न हो। तभी इस कार्यक्रम का और तभी इस व्यवस्था का एक सम्मानपूर्वक से निदान हो सकेगा और हम समझ सकेंगे कि आज भी हमारे देश में महिलाओं को शक्ति के रूप में, मातृशक्ति के रूप में, कन्या के रूप में पूजा जाता है। तो आज की बात अपने देश की इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ, नए मसौदे के साथ, नए मसले के साथ होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव को दीजिए नमस्कार।